के तो फ्रेंट्स आज मैं यह वाला फ्रेंटील में यह स्टूडेंट जी बालो मैं झाल तॉरा आप ज्चूटे बालो तो यह मारा फर्स्टायल साथ tendencies की तरफ चलते और करके दिखाते हैं वाला हेस्टाइल तो यह है हमारा यह है उसके वाले सबसे पहले मैं आपको यह पर आप बताती हूं आपको बारिकी के साथ एक चीज़े के बताती हूं लाइव बालो को लिया है पहले एक सब्स ख़ंगे ऑसे बालो कुछ बरक साओंगी और इसंसे कौरन ताकि अभेख को लेयर निकाल लिया और फिसाज को घूल स्टार्ट करेंगे और सिंपल चोटी जैसे अभी हमने बनाई थी सेम उसी तरीके से आपको एक और चोटी बनानी है और इस वाली चोटी को भी उसी क्लिप के अंदर ले जाके सिक्यूर कर लेंगे तो इस तरीके से गूत लिया है इसी चोटी पे इस तरीके से पिन के अंदर मैंने कर दिया है और इसको डबल क्लिप लगा लिजेगा अगर आपको लंबे टाइम के लिए यह हैरस्टेल बनाया रखना है तो तो कुछ इस तरीके का लुका रहा था फिर दूसरी साइड भी हम लोग इसी तरीके से हैरस्टेल चोटी मनाना स्टार्ट करेंगे तो आपको चारों मेंसे कौन सी हैरस्टेल सबसे जाद अच्छी लगी मुझे कमेंट करके चुरूर बताएगा तो इस तरी कैसे मैंने इस साइड भी चोटी गूत ली है और सेम जैसे हमने उस साइड किया था वैसे ही आपको इस तरफ भी क डाउट हो तो आप मुझे से पूछ सकते हो तो इस तरी के से मैंने इसको चोटी को बनाया है और फ्रेंट से लेयर चोड़ दिये हैं अगर आपका फेस भी बड़ा है तो आप लेयर चोड़ दीजेगा वन्ना आपका हेरस्टाइल है वह बहुत अजीब दीखेगा फेस कि चकटी अजीब दीखेगो है रहा हेट वह य सुलडर लेंग तक हैं तो भी अर लंबे बाल बाले भी इसको ट्राइए कर सकते हैं तो इसके बाद हम लोग करेंगे थर्ड रिदर्ड में आपको आ फ्रें्ट से ऐसा ही रखना हैं और लेयर को निकाल लेना लेयर और को चा तो रबर टूट किया दूसरा रबर लिया मैंने इसको पोनी बना लिया आप चाहो तो यह पर मोटा वाला रबर भी यूज कर शकते हो इसके बाद क्या करना है थोड़ा साइड से लेना है इस तरीके से लगा देना है यह पीन की मदद से इसको सिक्यूर कर लेना है और चाहो तो थोड़ा सा जैसे हमने चोटी बनाई थी तो फिर हमको दूसरी सेट से एक लेना है इसको चोटी गूत लेनी है इस चोटी से सारे रवड को हाइट करेंगे इस से थोड़ा सा लूक और ज्यादा अच्छा लगेगा तो यह मारा थार्ड हेयर स्टाइल हो गया तो इस तरीके से पोनी के चार तब चोटी को लगा लिया है एंड यू पिन से सीक्यूर कर दिया तो यह हमारा थार्ड हेयर स्टाइल है कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में जरूब रहा है इसके साथ आप जूड़ा भी बना सकते हो और बालों को कर्स कर दिजेगा फ्रंट स हैंड पॉनी टेल के सारे हेयर को तो और भी ज्यादा प्याला लगेगा यह ही था दस तरीकी 5 गजा द्धालद क्लिइब का मैंने पंजा मेंडोब हो फूल डीटेल विडियो अप्लोड हो चुक है तो आपने नहीं देख्ञा थो प्लीज देख लिजे 6 जाके और कैसे लगा है विंक कैसे बनाया है डबल विंक कैसे बना चाहिए और लाइनर लगा कि आपको काजल को कैसे अपलाई करना डबल विंक में किस तरीके से आई लैटर यूज करना है अब बार याद थी जो की काफी टाम से रिक्वेस्ट आ रही थी तो मैंने इसको बहुत ज़्यादा किया था अब मैं बालों को वास करूंगी तो आपको बना के दिखाऊंगी सिल्क पोनी टेल एंड बन हैस्टाइल ओके फ्रेंट से आसा था बैक से कुछ ऐसा था तो यह हमारा चौथ हैस्टाइल हो गया इसके साथ आप बन भी बना सकते हो बन बनाने के लिए हम लोग को क् कभी बहुत हैवी हैर्स्टाइल कर लिए और समझ में नहीं आ रहा तो इस तरीके से हैर्स्टाइल करके ऑफिस एंड कॉलेज जा सकते हो कभी कभी क्या होता है तवियत खराब होती है जिसके वज़से हम लोग अपने हेर वोस्त नहीं कर पाते हैं तो आप इस तरीके से कर स क्योंकि यह निकल जाएगा तो इवने अलग से अटेच किया तो फिर जो हैस्टाइल हो खराब दीखेगा फिस तरीके से सारे बालों को ट्विस्ट किया था और यूपिन से इसको सिक्यूर कर देंगे तो अगर आपको पोनी नहीं बनाना है या फिर बाल थोड़ा अनमैने बॉक्स में कि पोनी टेल अच्छा लगा या फिर यह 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 अच्छा लगा तो यह था हमारा चौथा हैस्टाइल जो कि हमने बहुत ज़्यदा हैवी हेर रेलिंग बालों के साथ किया था तो उसके बाद मैंने खोल लिया था तो चलते हैं पांचवे हेर स्टाइल के तर्व पांच बाबाबा है यह मैं डोनेट बना देंगे यह यह प्राइगल के लिए बीच में लगा देंगे फिर दूसरी साइड से एक और चोटी गुतेंगे और इसको पुदा इस तरीके से स फिस्टरीके से लपेड दिया है बालो के दोनेट बनके ऊपर और यूपिन शमाद कर दैंगे एक मी यहां लगांगे और दूसरा में लेंगे फिर दूसरी साइट से भी इसी तरीके से थोदे थोड़े लेंगे और उसको चोटी बनाते जाएंगे चोटी को एक साइड से कि जा रहा हो आपको पिर से उसको दूसरे वाले पोनी चोटी के नीचे अजस्ट लगाया है एंड यूपीन से सिक्यूर कर दिया ऐसे ही करते जाएंगे और सारे बालों को कॉम करके और चोटी बनाके डोनट बन को हाइट करते जाएंगे इस तरीके से एक साइड से यह को किछते जाएंगे और यूपीन से सिक्यूर करते जाएंगे करते जाएंगे और पूदा बन जो है कुछ इस तरीके कलुग आएगा भी कट मत कीजेगा वीडियो देखिए अभी और भी थोड़ा सा है डिफ्रेंट लुक इस तरीके से ट्विस्ट किया है और बन के चादु तरफ से लपेर दिया है और इसको आप थोड़ा सा वेडिंग सीजन में आप यह वाला बन ट्राइए कर सकते हैं आपको वीडियो पसंद आया है और अच्छी लगी हो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा थैंक्स पर वर्ट